इस आधार पर मांगी, इस सोच को प्रतिबिम्बित करने के लिए मांगी कि अमरित काल में जॉइन्ट सेशन को पहली बार आदिवासी समाद से आई एक महिलाने संगर्शों के बाद महमाहीम राष्ट्रपती के पद पर आसीन हो हम सब को अपने आशीश वचन दिये, मैं उसके लिए सर्वप्रतम उनका अभार व्यक्त करना चाहती हूं और महमहीम राष्ट्रपती जी से कहना चाहती हूं आपके माध्यम से कि वो ना सिर्फ आदिवासी समुदाय का ना सिर्फ महिलाओं का बलकि पूरे राष्ट्र का गौरव हैं मैं आज इस सदन में एक सांसद को सुन रही थी जिन्होंने अपने भाषन की शुरुवा थी इन शब्दों से की कि वो महमहीम राष्ट्रपती जी के अभी भाषन का विरोध करते हैं कही नहीं मन में ये टीस थी कि महा महीम राष्टरपती जी किसी एक राजनेतिक दल से नहीं बलकि पूरे राष्टर के गौरव से गरिमा से सम्बंदित हैं तो जो राष्टर का सबसे उत्तम प्रतीक है उनका विरोध इस सदन में उनके भाशन का विरोध इस सदन में क्यूं हूँ ये मेरे मन में प्रश्ण निश्चित रूप से उठा लेकिन अगर महमाहिम राश्ट्रपती जी के अभी भाशन की पहले प्रिष्ट को हम सब पढ़ें तो अमरत काल में स्वरनिम शब्दों में भारत के भविश्य को उन्होंने उल्ले खित किया एक तरफ आत्मनिर्भरता की बात की और दूसरी और मानवियक कार्यों की बात की और राश्ट्रपती जी ने अपने अभी भाशन में एक नागरिक होने के नाते विशेश मैं इस बात का गौरफ करती हूं कि सुप्रीम कमांडर अफ आम फोसेज ने भारत में पहली बार भा आमकरण हुआ उसका उल्लेक किया और अपना आनंद व्यक्ति किया ये हमारे पूरे देश के लिए गर्व का विशेश मामाईम राश्ट्रपती जी ने एक तरफ नाशनल वार मेमोरियल का उल्लेक किया और दूसरी और उन्होंने हम सब को याद दिलाया कि हमारी नौसेना क अब छत्रपती शिवाजी महराज का दिया हुआ प्रतीक चिन्न मिला है जो अब उनकी ध्वजा पर लहराता है भारत की शान बढ़ाता है और महमाईम राश्ट्रपती जी के इस उद्वोधन में अभिभाशन में मात्र दो तीन बिंदूओं पर मैं अमेठी की सांसद के न जो कहा था ग्रंथों का उलेक कर उन्होंने कहा कि अयम निजह परोवेती गणना लगुचेत साम अर्थात अपना ये है पराया ये ऐसी सोच होना उचित नहीं और राश्ट्रपती जी के इसी संकल्प इसी चिंतन को चरितार्थ किया है मोधी सरकार ने इसलिए अमेठी की सांसद होने के नाते हमारे यशस्वी प्रधान सेवक का मैं आज विशेश आभार व्यक्त करती हूं क्यूंकि अपने पराय की सोच से परेहट कर मेरे संसदिये छेत्र में महामहिम राश्ट्रपती जी के अभिभाशन को अगर मैं अमेठी की दृष्टी से देख तो हमने क्या पाया क्यूंकि पचास वर्ष खोया बहुत मेरे संसदिये छेत्र ने आज सदन में एक सज्जन जिनको अमेठी ने मैजिक दिखाया और विधानसभा के चुनाव में चार विधानसभा छेत्रों की सिक्योरिटी डिपॉजिट भी जब्त कराई ऐसे सज्जन न हमारे प्रधान सेवक पर कटाक्ष किया लिकिन मैं अमेठी की ओर से आज इस बात का उल्लेक निश्चित रूप से करना चाहती हूं कि जब रूस के साथ भारत में शस्त्र की दिख्टी से नई तकनीक का संचार हो तो पांच हजार करोड की लागत की असॉल्ट ट्राइफल की फैक्टरी अमेठी तब आई जब सांसत भारतिये जनता पार्टी का नहीं था बलकि कॉंग्रेस पार्टी का था राष्ट के संरक्षन के लिए अपने पराय का भेद ना कर ये उत्तम उधारन मेरे संसिदिये छेत्र में प्रस्तूत करने के लिए मैं देश के प्रधान से अभिवाक का आभार व्यक्त करती हूं महमाहीम राष्ट्रपती जी ने अपने अभिभाशन में नारी की प्रतिभा नारी के योगदान और राष्ट के भविश्य के निर्मान में नारी की भूमिका को उल्ले खित किया है आज इस सदन में हमारी एक वरिष्ट नेता है जो निश्चित रूप से महिलाओं की दृष्टी से महामहीम राष्ट्रपती जी के अभिभाशन पर अपने विचार व्यक्त करेंगी लेकिन एक छोटा सा अपनी योड से मेरा प्रयास है कि सदन को मैं अवगत कराओं की ग्रामी इन अंचल में महिलाओं जो सेल्फ हेल्प ग्रूप के माद्ध्यम से अपने परिवार को आर्थिक रूप से सशक्त करती हैं उनका UPA के कारिकाल में और मोधी सरकार में क्या स्थान रहा हम सब इस बात को जानते हैं कि एक सदस्य ने यहां चुनाओं का उल्लेक किया कि एक चुनाओं से पहले एक बहुत ही प्रचलित इंटर्व्यू था जिसमें विमेंज इंपावर्मेंट की बार-बार बात हुई लेकिन वो शब्द धर्ती पर कितने फली बहुत होते हैं उसका मैं एक प्रमाण यहां देना चाहती हूँ 2009 से लेकर 2014 तक देश भर में सिरफ 19 लाक सेलफ हैल ग्रुप्स को भारत सरकार से सहायता मिलती थी मोधी सरकार में यह संख्या बढ़कर अब 81 लाक हो गई है 2009 से लेकर 2014 तक जो राशी इन सभी सेलफ हैल्प ग्रुप्स को दी गई वो लगभग 80 हजार करोड थी लेकिन मोधी सरकार में 2014 से लेकर 2022 तक यह राशी बढ़ा कर 4 लाक तिरानवे हजार करोड रुप्या की देगी मैं प्रधान सेव्यक जी का विशेश आभार व्यक्त करती हूं कि विमिन्स डेवलप्मेंट के मात्र नारे को ट्रांजिशन करके राश्ट का अगर उत्थान करना है तो उसमें एहम भूमिका नारी की होनी चाहिए मात्र इस एक सेल्फेल ग्रुप के आवंटन से ही आज वो प्रतिबिंबित होता है कि नारी और विशेश्टा ग्रामीन अंचल की महिला की प्रतिभापर देश के प्रधान सेव्यक को कितना नाज है और कितना विश्वास है मौहदे स्वास्त मंत्री जी यहां उपस्थित हैं मैंने सदन में पहले भी कहा आज भी कहती हूँ हमारे समाज में ग्रामीन अंचल में गरीब तपके में महिला को अगर आप कभी पूछें साल 2014 से पहले कि क्या सारवजिनिक रूप से सर्विक्स कैंसर का और ब्रेस्ट कैंसर का कहीं भी उल्लेक होता था ग्रामीन अंचल और गरीब तपकी की महिला ये कहेगी कि इसका उल्लेक सामाजिक दृष्टिकोंड से नहों ऐसा नहीं था साधन उपलब्द नहीं थे गरीब महिला को इसलिए वो चर्चा में इस विशे को नहीं लाती थी आज भी हजारों सैकडों महिलाएं ऐसी हैं कि अगर बुखार भी आ जाए तो अपनी नहीं अपने परिवार की पहले चिंता करती हैं मैं आभार व्यक्त करती हूँ देश के प्रधान सेवक का और अभिनंदन करती हूँ स्वास्तमंत्री जी का कि आयुश्मान भारत योजना के अंतरगत 31 करोड कैंसर की स्क्रीनिंग हुई जिसमें से लगभग 13 करोड से जाधा देश की गरीब महिलाएं थी ऐसा नहीं था उस महिला को पता नहीं था कि breast का cancer हो, cervix का cancer हो तो उसे किस प्रकार की सुविधा चाहिए वो बोज नहीं बनना चाहती थी, चर्चा नहीं करना चाहती थी, तिल-तिल कर मरती थी आज आयुशमान भारत के माध्यम से उसे ये सुरक्षा का कवच दिया, ये आत्मी और मानविय काम किया, इन्ही मानविय मूल्यों का उलेक महामहीम राष्टपती जी के अभी भाशन में था. चूंकी स्वास्तमंत्री यहां बैठे हैं, अध्यनशील है, निशिकांच जी का आज मैंने भाशन सुना, वो magic of numbers की बात कर रहे थे, 50 लाग से लेकर 90 करोड की यात्रा का उलेक कर रहे थे, अब हम संसदिय छेत्र जो मुख्यता ग्रामीन है वहां से हैं, एक magic वहां भी हुआ और मौहदे आपकी अनुमती से, निशिकांच जी ने आज कहा, वो सब authenticate कर सकते हैं, कुछ कागज मैं भी लाएं 1981 में, एक foundation में जो काफी विख्या थे अमेठी में, उन्होंने लगभग 40 एकर जमीन ली, और वहां की सरकार से कहा, तब सरकार किसकी थी, जो इतिहास के विद्यार्थी हैं, वो भलीभाती जानते हैं, उसकी प्रती मेरे हाथ में है, वहां पर ये कहा गया, कि आप जमीन दे दो 40 एकर हमें, और हम अमेठी की गरीब जनता के लिए एक medical college बना देंगे, अब 40 एकर जमीन का magic, 623 रुपे में, 623 रुपे का रेंट और तीस साल तक, अमेठी के गरीब नागरिकों को, ये बार बार कहा गया, कि आपके लिए medical college खोल देंगे, लेकिन आज अगर कोई अमेठी गया है, तो जानेगा, कि जिस धर्ती पर वो college खोलने की बात कर रहे थे, उस पर उस परिवार ने अपने लिए guest house बनाया, मैंने स्वास्त मंत्री जी का उल्ले किस लिए किया, कि अपना और पराये का भेद ना हो, भले ही एक परिवार अपने foundation के माध्यम से अस्पताल चलाता हो, अगर उनको भी आयुश्मान भारत में सेवा देनी है, उसका प्रतीक स्वास्त मंत्राले के माध्यम से, मोधी सरकार के माध्यम से, मैंने अपने संतिजिये चेत्र में देखा, लेकिंगे मोहदे, आज मेरे हाथ में एक रिपोर्ट और है, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी जन्पद अमेथी, उनसे संबन बेगी, इसमें एक मरीज का उल्लेक है, जिसका नाम है नन्हेलाल मिश्रा, उस जा गया जहां पर इस परिवार का स्वामित्व है, और अस्पताल चलता है, और ये कहा जाता है अमेथी में, उनके परिजनों ने विडियोग्राफिक एविडिन्स दिया, कि मरीज ने जाकर कहा, मैं आयुश्मान भारत से जुड़ा हूं, मोदी जी ने कहा है, पांच लाक मिश्रा को लोटा दिया गया, और कहा गया, मोदी का कार्ड लाए हो, जाओ यहां, काश नन्यलाल मिश्रा आज इस सदन को बता सकते, कि गंभीर बिमारी में लोटाए जाने से कितनी परिशानी होती है, लेकिन मोहदे ना उनकी आवाज इस सदन तक पहुँचेगी, ना सद की बिमारी के अनुरूप उनका इलाज नहीं हो सका, यह वो लोग ही, जो आज नरेंद्र मोदी पर बैटकर इस सदन पर कटाक्ष कर रहे थे, प्रहार कर रहे थे, इन लोगों ने एक सज्जन को उस संसदिय छेत्र में जहां पचास साल इनका राज्रा आदमी को मरने दिया क्योंकि उसके पास आयुश्मान भारत का कार्ड था, 623 रुपे प्रतिवर्ष, 40 एकर जमीन पर आज भी विराजमान है, लेकिन आभार व्यक्त करती हूँ देश के प्रधान सेवक का, अमेठी को पहला मेडिकल कॉलेज, 290 करोड से जादा की लागत पर, अगर किसी ने दि तो मानेविय मूल्यों का परिचे देते हुए, नरेंद्र दामुर्ददास मोदी ने दिया, यहां बहुत ठाके लगाए गए कि कोई यात्रा पे निकला था, इसलिए उनको लोगों ने कहा कि भईया, जमीन हमारी जा रही है, मैं उनसे कहना चाहती हूँ, अगर गरीब की चिंता है, तो पहले समराठ साइकल, अदबुद, दृष्यता मोहद है, सिरफ उननीस सो असी के दशक में हस्पताल के नाम से जहां सा नहीं दिया गया, कहा गया आईए, इन्वेस्ट कीजिए, अपनी फैक्टरी खोलिए, और फैक्टरी खुलवाई गया, मुझसे जादा अर्थ शास्त्र के ग्यानी निशिकान जी असलिए वो मैजिक बता पाएंगे कैसे हुआ, कहा गया आईए, फैक्टरी लगाईए, फैक्टरी का शिला नयास करने हमाएंगे, फिता काटेंगे, अचानक फैक्टरी वो बंद हो जाती है और जमीन फांडेशन को चली जाती है फैक्टरी की जमीन है ताकि वहाँ पर नया साधन, इंडस्ट्रियल खड़ा हो सके, मैनुफैक्ट्रिंग हो सके, कागज पर दस्तावेश पर चिन्निद है कि आप यहाँ पर सिर्फ कमोर्शल अक्टिविटी कर सकते हैं, लेकिन अचानक वो जमीन परिवर्तित हो जाती है परिवार के पास, और वो परिवार उस जमीन को लेता है, उनके फाउंडेशन में लिखा आप कमोर्शल अक्टिविटी नहीं कर सकते, इतने साल वो जमीन खाली नहीं करते, वहाँ का किसान कोट जाता है इस परिवार के खिलाफ, कोट का आदेश लाता है, और वो उस आदे इम पर बैठे हैं और इस सदन में आकर गरीबों की बात करते हैं यह एक और आज यहां पर नहीं सुरेजी वो समझ आ रहा है यह भी प्रती है महादे एक आधूनिक भारत के निर्मान के लिए जरूरी है कि हर गरीब तक मध्यमवर्ग्य परिवार तक सुविधा पहुँचे अब चूंकि राष्ट्रपती अभी भाषण में आधूनिक भारत के निर्मान की बात हुई है तो इसलिए महादे कहना जरूरी है कि प्रधान सेवक ने कहा कि सिर्फ चुनिंदा शहर नहीं बलकि आधूनिक तत्व प्रगती के हर गाउं हर जिले तक पहुँचे एक अचंबित करने वाला नजारा और है फुर्सत गंज नाम का है कहर पूर जहां पर सिर्फ परिवार से संबंदित अकैडिमी है जमीन है सरकार की लेकिन परिवार ने अपने नाम से बेटा और बेटी के नाम से हॉस्टल खोल दिया है यहां पर प्रधान मंत्री जी नेता जी सुभाज चंद्र बोस के नाम से इंफ्रस्ट्रक्चर बनाते हैं राहुल जी के नाम से प्रियंका जी के नाम से हॉस्टल बना है सरकारी जमें पर और बोड पर वो जब थे तो उन्हों ने उस पूरी अकादमी के संचालन के लिए किसी हिंदुस्तानी को नहीं किसी विदेशी कंपनी पर विश्वास किया उस विदेशी कंपनी ने उस एरपो में उल्ले कित है लिकिन आज इस एरपोर्ट का मैं उल्ले क्या इसलिए कर रही हूं महद है कि एक बार सदन में मैं बोल चुकी हूं कि हमारे यहां तिलोई नाम की एक विधान सबा है वहां पर 30 साल से एक बसड़ा बना दो यह हमारी जंता जनार्धन कहती रही बसड़ा भी पहली बार तब बना जब प्रदेश में योगी सरकार बनी देश में मोदी सरकार बनी और आज अमेठी के सांसद के नाते मैं आनन्दित हूं कि फुरसत गंज एरपोर्ट को अब उडान की स्कीम में सम्मिलित कर लिया गया है और अब अमेठी का साधार अनागरिक भी का इसमें फाइदा उठा सकता है इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता कि अमेठी की एक बार चर्चा होती थी और मैंने राष्ट्रपती जी के अभी भाशन का विशेश उल्लेक इसलिए भी किया महामहीम राष्ट्रपती जी एक बहुत ही गजीप सामान्य परिवार से हैं और इस सरकार की एक बहुत बड़ी मानविय उपलब्धी यह है कि पद्मपुरुसकार उनको जाता है जो धरातल पर काम करते हैं मानविय काम करते हैं राष्ट्र का नाम रौशन करते हैं बिना इस अपेक्षा कि उन्हें सम्मानित किया जाएगा जिसे सालों साल वी आईपी कॉंस्टिटिवन्सी कहा जाता था वहां परिवार से संबंदित नेताओं को तमगा जरूर मिलता था लेकिन अमेठी में पहली बार एक बेटी को स्पोर्ट्स में पद्मपुरुसकार अगर किसी ने दिया तो वो शोभा अमेठी की बढ़ाई ह हमारे प्रधान सेवक ने और वो आशिरवाद दिया महामहीम राष्ट्रपती जी ने मैं सुधा उस बेटी की ओर से आज आभार व्यक्ति करती हूं महामहीम राष्ट्रपती जी हाँ मैं माइनॉरिटी की भी वो बात करना चाहते हैं मैं माइनॉरिटी की भी मोहदे वैसे आपका आपका मोहदे निर्देश ये रहता है आपका ये निर्देश रहता है मोहदे की सिर्फ चैर जो रही उसको सुनों और जो रही जी वक्तवे दे रहे हैं ताकि मैं भाशन अपना बंद कर दूँ उनको ना सुनो तो मैं बताना चाहूंगी मोहदे महिला और माइनॉरिटी दोनो जो शायद इनको शरमसार कर दे हज की कली पॉलिसी देश में प्रस्तावित हुई और जब इनकी सरकार थी जो इस वक्त चिला रहे हैं तब हज की एक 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 अप्लिकेशन के लिए पैसा लिया जाता था जो हज पे नहीं जा रहा उससे भी पैसा लिया जाता था और पहली बार फॉर्म के लिए पैसा गरीब मुसल्मान को ना भरना पड़े ऐसी पॉलिसी मोदी सरकार लए पचास हजार रुपे हज की यात्रा उसमें कम खर्चा करना पड़ेगा गरीब को ये भी कदम मोदी सरकार ने उठाया और भारत की तिजोरी से पैसा निकाल कर ये नहीं किया अनुशासित प्रशासनिक धाचे के माध्यम सी ये किया आज जिस लोन की ये बात करते हैं जब इनकी सरकार थी तो मात्र एक सो करोड का लोन इन्हों ने दिया अपनी सरकार में मोधी सरकार ने माइनॉरिटी में 21,000 से जादा चात्रों को 280 करोड रुपया से जादा पैसा दिया ये चलते रहे देश में माइनॉरिटीज को ये कहते हुए कि ये इनके हमदर्द है और आज जो मुझसे पूछते हैं जो आज मुझसे पूछते हैं कि आपने क्या किया महिला का अगर आप जेंडर बज़ेट देखें महदे तो 2014 में जब इनकी सरकार थी और जो बज़ेट अभी घोशित हुआ है उस पूरे बज़ेट में जेंडर बज़ेट एक-एक मंत्राले में 130 प्रतिशत का इजापा हुआ है जवाब दें कि जब इनकी सरकार थी तब इन्होंने महिला को केंदर बिंदु बनाकर इस प्रकार का आवंटन क्यों नहीं किया मैं आज दिनकर जी को याद करती हूँ राश्ट्रकवी ने कहा था प्रण करना है सहज कठिन है लेकिन उसे निभाना सबसे बड़ी जाच है व्रत का अंतिम मोल चुकाना संकल्प मोदी ने किया और इसलिए आज कीमत चुकाते हैं जब आप बिना किसी तथे के उन पर कटाक्ष करते हैं उन पर आरोप मड़ते हैं जिनोंने आज इस सदन में आरोप मढ़ा वो बताएं कि 40 एकड़ भूमी पर आज भी 623 रुप अर्थ क्यों देते हैं वो भूमी छोड़ते क्यों नहीं और सरकार को वो भूमी लोटाते क्यों नहीं जिनोंने आज इस सदन पर कटाक्षों की लेहर गिना दी उनसे पूछती हूँ समराट साइकल अमेठी के किसानों की जमीन आज भी क्यों उस खांदान ने हर्पी है लोटाते क्यों नहीं कोट और के बावजूद लेकिन यह मात्र जमीनों की बात नहीं है मोहदे कुछ और तक्थे हैं जो इनको शर्म सर करेंगे जहां 50 साल एक खांदान ने प्रतिनीधी बनकर इस देश की संविधानिक स्थानों पर कुर्चियों पर हक जताया उन लोगों का उन्होंने क्या हश्र की आज मैं बताना चाहती हूं महामहीम राश्रपती जी ने अपने अभी भाशन में कहा कि प्रती दिन सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतरगत 11,000 घर बनाती है मैं कहना चाहती हूं कि अमेठी में महुदे 93,000 घर हमारी सरकार ने बना कर दिये मतलब लगभग 4,000,000 लोगों के पास अमेठी में सरपर छत नहीं थी महुदे जहां 50 साल इन लोगों का राज रहा महुदे आज मैं बताना चाहती हूं महामाहीम राश्ट्रपती जी ने अपने अभिभाशन में उल्ले किया कि 55,000 घर के कनेक्शन प्रती दिन दिये गए इस सरकार द्वारा अमेठी में 2,14,440 लोगों को जीवन में पहली बार गैस का कनेक्शन तब मिला जब मोदी की सरकार बने ये जानना चाहते हैं क्यूं मैं अपने लोगों की बात करूं क्यूं ना करूं महामहीम राष्टरपती जी ने उल्ले किया कि गरीब को मुसीबत के वक्त मुफ्त का राशन मोदी सरकार ने पहुँचाया इस वर्ष 2,00,00 करोड का वै हो रहा है मेरी लोग सभाच्छेतर में 18,00,72,00 लोग ऐसे हैं जिनको मुफ्त का राशन मिल रहा है मैं उनकी और से आभार व्यक्त करती हूं क्यूं ना करूं 305 किलो मीटर सडके सिर्व मेरे एक जन्पद में बनी है महादे पांच गाओं का नाम सुना देती हूं 50 साल में पांच गाओं तक कभी सडक नहीं पहुंची थी जवाब देना पड़ेगा इन लोगों को जो नहीं संसदिय छेत्र में मैंने महादे सुना था हिंदी में दिया तले अंधेरा चोर की दड़ी में तिनका उल्टा चोर कोतवाल को डांटे आज इन सारी हिंडी की जितने भी हमारी प्रावर्ब्स हैं उनका एक दर्शन मैंने यहां किया है उनको जवाब देना पड़ेग कि देश में पहली बार आदिवासी समुदाय की एक बेटी को एक महिला को राष्ट्र के सबसे उच्च संविधानिक पद पर मात्र नरेंद्र भाय मोदी के प्रयासों से पहुँचाया गया इतना ही संतोश नहीं कर रहे हूँ मैं गौरफ करती हूँ इस बात का कि अगर आप समुचित सरकार का आदिवासी छेतर के लिए बजट देखिए तो जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो 19,000 करोड रुपया खर्चा करते थे पूरी सरकार को कहते थे और जब मोदी जी की सरकार बनी तो 88,000 करोड रुपया मात्र आदिवासी परिवारों के लिए हमारी सरकार ने वै किया तो आप तु वरिष्ट है मोहदे आप राष्ट कभी का कई बार कई भाशणों में उलेक भी कर चुके हैं कई चर्चाओं में उनका उलेक कर चुके हैं उन्होंने कहा था कि सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है वो कौन था जो कहता था विदेश से वैक्सीन लाओ वो कौन था जो कहता था हिंदुस्तान की वैक्सीन ना लगाओ और वो कौन था जिसने कहा कि विदेश पर नहीं अपने देश पर भरोसा करो वैक्सीन यहां बनाओ और हर हिंदुस्तानी को मुफ्त लगाओ उस आटों में रह बनाने के लिए और भारत के नवनिर्मान के संकल्प के साथ संकल्पित अमेठी को भी आशिरवाद देने के लिए मैं देश के प्रधान सेवक का आभार व्यक्त करती हूं अभिनंदन करती हूं और महमहीम राष्ट्रपती जी को इस सदन के माध्यम से कहना चाह की महिला और सामाजिक परिस्थितियों से उत्थान करने वाली महिला का उलेक बार-बार हमारे इतिहास में स्वर्णे मक्षरों में हो अम्रित काल में मेरी प्रभू से यही प्रार्थना है महमहीम राष्ट्रपती जी को बड़े गौरव के साथ चर्णों में शीष जुका क उनके अभी भाषन के लिए आभार व्यक्त करती हूं